Hello friends, welcome to my YouTube channel free education point. दोस्तों, आज हम देखेंगे 9 नवंबर को हुए एग्जाम SSC Phase 8 के जी के जी एस का क्वेश्चन जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो दोस्तों, मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अगर आपने SSC Phase 8 का एग्जाम अभी दिया है तो भी देखिए, अगर आपने नहीं दिया है तो भी देखिए, जिससे कि आपको आइडिया लग जाए कि किस प्रकार का क्वेश्चन SSC Phase 8 में पूछा जाता है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया है। केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे नाइजर गणराज्य में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया है? तो हाल ही में नाइजर गणराज्य में भारत का नया राजदूत पी के नायर को नियुक्त किया गया है। तो इसका राइट आंसर पी के नायर होगा। तो आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया है। न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में मार्कोस ट्राइजो को नियुक्त किया गया है। तो इसका राइट आंसर मार्कोस ट्राइजो था। और यहाँ पर नाम आया है न्यू डेवलपमेंट बैंक, तो इसका मुख्यालय शंघाई चाइना है और इसका स्थापना सन 2014 में किया गया था। और इसका स्थापना यानी कि इसको ब्रिक्स के द्वारा स्थापित किया गया था, ब्रिक्स समिति के द्वारा स्थापित किया गया था। और यहाँ पर आया है नाम ब्रिक्स, तो ब्रिक्स का फुल फॉर्म ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है। यह पांच देशों का समिति है। तो आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया था। हाल ही में ब्रिटेन में भारत के नए उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में भारत के ब्रिटेन में उच्चायुक्त के रूप में गायत्री कुमार को नियुक्त किया गया है। तो इसका राइट आंसर गायत्री कुमार था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया था, हाल ही में किस पहले अरब देश ने अपना मंगल मिशन लॉन्च करने की घोषणा किया है? तो हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात ने अपना पहला मंगल मिशन लॉन्च करने का घोषणा किया है। तो इसका राइट आंसर संयुक्त अरब अमीरात था। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे नाम आया है संयुक्त अरब अमीरात, तो इसका कैपिटल अबू धाबी है। और यहाँ पर यानी कि यहाँ की करेंसी दिरहम है, दिरहम। और यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहूँगा कि मंगल मिशन यानी कि जो संयुक्त अरब अमीरात ने मंगल मिशन लॉन्च करने का घोषणा किया है, यह जापान के सहायता से लॉन्च करेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने ओपन स्काई संधि से अलग होने की चेतावनी दी है? तो हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ओपन स्काई नामक संधि से अलग होने की चेतावनी दी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया है। हाल ही में किस महिला क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में दीप्ति शर्मा को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और दोस्तों यह याद भी रखना चाहिए कि यह किस खेल से संबंधित है, तो यह क्रिकेट से संबंधित हैं।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य ने गुजरने वाले प्रवासी श्रमिकों के लिए चरण पादुका अभियान शुरू किया है? तो मध्य प्रदेश ने प्रवासी श्रमिकों के लिए चरण पादुका अभियान शुरू किया है। तो इसका राइट आंसर मध्य प्रदेश था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया था, हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ की खोज की है? तो हाल ही में न्यूजीलैंड के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ की खोज की है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोट परीक्षण कब किया था? तो भारत ने सन 1974 ईस्वी में अपना पहला परमाणु विस्फोट परीक्षण किया था। तो इसका राइट आंसर 1974 था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया था, हाल ही में नाबार्ड के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में गोविंद राजुली चिटाला को नाबार्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। और यहाँ पर नाम आया है नाबार्ड, तो नाबार्ड का फुल फॉर्म नाबार्ड, तो नाबार्ड का full form national banking of agriculture and rural development है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू कितनी बार इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं? तो बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के पांचवीं बार प्रधानमंत्री बने हैं। तो इसका राइट आंसर पांचवीं बार होगा। और यहाँ पर नाम आया है इजराइल, तो इजराइल का कैपिटल यरूशलेम है, यरूशलेम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर हर्षवर्धन को नियुक्त किया गया है। तो इसका राइट आंसर डॉक्टर हर्षवर्धन है, जो भारत से बिलोंग करते हैं। और यहाँ पर नाम आया है डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, तो इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय डेंगू दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय डेंगू दिवस 16 मई को मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर 16 मई था, 16 मई। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य ने हाल ही में स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए, यहाँ पर स्टार्टअप रहेगा, साइबर स्पेस एक्सेलरेटर लॉन्च किया है? तो हाल ही में कर्नाटक राज्य ने स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए साइबर स्पेस एक्सेलरेटर लॉन्च किया है। तो इसका राइट आंसर कर्नाटक था। और यहाँ पर नाम है कर्नाटक, तो कर्नाटक का कैपिटल बेंगलुरु है।
और यहाँ के सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर का नाम बी एस येदियुरप्पा है। और यहाँ के गवर्नर का नाम वाजूभाई वाला है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया था, एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय मनीला फिलीपींस में स्थित है। तो इसका राइट आंसर मनीला फिलीपींस था। तो फ्रेंड्स, वीडियो की सीरीज यहीं पे समाप्त होती है क्योंकि हमें इतने ही क्वेश्चन प्राप्त हुए थे। और दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने SSC Phase 8 का एग्जाम दिए हैं या देने वाले हैं तो प्लीज़ हमें क्वेश्चन टाइप करके मैसेज जरूर करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। Thanks for watching, wish you all the best.